बेगानी साधी में अबदुल्ला दिवाना नजाने कब से सुना जा रहा था पर देखा पहली बार वे भी उस व्यक्ति को जिसके नाना कभी केरल से मलेशिया गए थी और वहां एक मल्य महिला से विवा किया था यानि महातिर मुहमद की रगों में किसी न किसी रूप में मुगलों का अंस मौजूद है महातिर मुहमद ने कस्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का समर्थन करके बेवजय मुसिबत मोल ले ली अब इस्थिती यह है कि पाकिस्तान मजे में है और महातिर मुहमद भारत की आखों की किरकिरीब बने हुए है यानि बेगानी साधी में अबदुल्ला बनने का परिणाम महातिर मुहमद से बेतर कोई नहीं बता सकता है मलेशिया यू भी कभी भारत का गहरा दोस्त नहीं रहा लेकिन उसके कूट नितिक वेवार में कभी भारत से टकराने के तेवर भी नहीं रहे लेकिन कस्मीर के मसले पर पाकिस्तानी परधान मंतरी के इसलाम काड में मातिर फस गए उन्होंने बाकाइदा सेंक तुरस्ट में तूल दे कर भारत को मजबूर कर दिया कि वे अपने इतों की रक्सा करे अभालत यह कि मलेशिया हक्का बक्का है एक ही जटके में भारत को उसका आयात 30 फीजदी पर आ गया है जबकि भारत का निर्यात 38 अरब 53 करोड रुपे से बढ़कार 40 अरब 32 करोड रुपे हो चुका है यानि मलेशिया का निर्यात घटा तेजी से बढ़ रहा है जिसके बाद मलेशिया में खलबली मची हुई है 9 मई 2018 को हुए चुनाओं में 84 साल का मातिर मुहमद मलेशिया का सात्वा परदानमंत्री चुना गया था उनकी उमर और मैत्व काक्सा को लेकर पूरी दुनिया को आश्चरिया हुआ था उससे पहले मातिर मुहमद 16 जुलाई 1981 को परदानमंत्री बने थे और 31 अक्टुबर 2003 को राजनीती से अवकास ले लिया था लगबग 25 साल तक वे मलेशिया के सासन पर भुखब बने रहे इसी मातिर ने 24 सितंबर को काया था कि भारत ने कस्मीर पर कबजक्कर रखा है बाद में फिर काया कि वे अपने ब्यान पर कायम है लेकिन मोधी सरकार की सबक सिखाने की नीती के चलती अब मलेशिया घुटनों पर है 94 साल के बुढ़व की रीड को तीर कमान बनाने का फैसला मोधी सरकार कर चुकी है ताजा आंकडों के अनुसार दुनिया की बड़ी पॉम ओयल इंडिस्ट्री पर दुनिया के बड़े पाम ओयल क्रेपा ने ताले लगवा दिये है संभवता दुनिया के अन्य देश भारत से इसलिए पंगा लेने से कतराते है आज चीन के मूपर जो टेप लगी है वे भारत के बड़े बाजार की वज़े से है पिछले वरस तक भारत मलेशियाई पाम ओयल का बड़ा आयातक देश था ताड़ का तेल, खाद तेलो, वेज़ेम डीजल के निर्मान के काम में आता है इंडोनेशिया पाम ओयल का सबसे बड़ा उत्पातक देश है उसके बाद मलेशिया, नाइजीरिया, थाइलेंड, सिरिलंका, कोलंबिया, ब्रेनिन, कैमरून, कैन्या, घाना आदी पाम ओयल के सप्लायर देश है इसी मलेशिया से भारत ने सितमबर 2019 तक 4 मिलियन टन पाम ओयल आयात किया था लेकिन सोल्वेंट एक्स्टेक्टर एसोसियेशन ओप इंडिया ने 21 अक्टुबर 2019 को अपने सदेश्य को निर्देश दिया कि मलेशिया से पाम ओयल आयात करना बंद कर दे इमराल नोंडे के चक्कर में मातिर मुहमद ने मलेशियाई जनता का वो बकरा बना दिया जिसके खुर रोजाना तूट रहे हैं यानि मलेशियाई अर्थवस्था की रीड कहे जाने वाली पाम इंडिस्ट्री सबसे कठिन दोर से बुजर रही है सितंबर महिने की सुरुआत में पामोल के दामों में 28 फिस्दी की गिरावट दर्ज की गई है लगबग 5 लाक लोगों के बेरोजगार होने का संकट भी खड़ा हो गया है खास बात यह है कि मलेशिया की घरेलू राजनिती में कस्मीर के फैसले से कोई फरक नहीं पड़ता उसके बावजूद भी महातिर मॉम्मद अब्दुल्ला बनकर कूद गए वरस 2009 में मलेशिया के प्रधान मंत्री बने नाजिब अब्दुल्रजाक इस महातिर के मुकाबले ज़्यादा सुलजे नेता थे वे आखरी बार 30 अप्रैल 2017 को भारत आये थे मोदी के साथ उनके रिष्टे भी दोस्ताना रहे हैं पर अब बात पलट गई है इसलिए भारत मलेशिया के साथ कही ज़्यादा सक्ति से पेशा रहा है परवासी भारतियों का एक बड़ा हिस्सा मलेशिया में बसता है जिनकी तादाद 20,35,000 है इनमें अधिकतर केरल से गए लोग हैं तमील, मलियाली, पंजाबी, सिंधी, गुजराती और मारवाडी भी मलेशिया में काफी संख्या में है मगर अब दोनों देशों के बीच कस्मीर घुश जाने से माहूल बिगड़ने का डर बन रहा है मलेशिया की पाम इंडिस्ट्री मिनेस्टर टेरिसा कोक ने भारत द्वारा पाम ओयल के बहिसकार को चिंता जनक बताया है दरसल मलेशिया पर भारत द्वारा दी गई आर्थिक चोट का परिनाम जल्दी दिखाई देने की वज़े चीन अमरीका ट्रेडवार है मलेशिया का विदेशियू वेपार चीन की वज़े से टिका हुआ था चीन electronic parts और पाम ओयल मलेशिया से लेता था और उससे तयार उत्पाद को अमरीका सप्लाइ करता था ट्रेडवार के चलते चीन ने मलेशिया से आयात में भारिक कमी कर दी है जबकि भारत मातिर मुहमत की तरह बोलने की बजाए चुपचाप उन्हें सबक सिखा रहा है बड़ी बात यह है कि मातिर को बीच में लटका कर इमरान ने उनकी एक बार भी सुद्ध नहीं ली है आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आयोगा आपसे सिखर बेट होगी तब तक के लिए अनुमति दीजिए जै जवान जै किसाथ जै हिंद बन्द मातराम